नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों, welcome to DIY J&K। दोस्तों आज के एपिसोड में हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू Vacuum Cleaner का। और ये Vacuum Cleaner है दोस्तों American Micronic ब्रांड का। तो काफ़ी सारी रिक्वेस्ट्स मेरे को की थी subscribers ने कि Vacuum Cleaner कोई अच्छा सा सजेस्ट कीजिए, तो इसलिए मैंने इस Vacuum Cleaner को शॉर्टलिस्ट करके परचेज़ कर लिया हुआ है। Amazon india से मैंने इसे मंगाया हुआ है। तो परचेज़ लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में है। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छी प्राइस पे ये अवेलेबल है Amazon india पे। दोस्तों ये जो Vacuum Cleaner है ये आता है 1600 वाट्स की पावरफुल मोटर के साथ, तो इसका सक्शन पावर जो है बहुत बढ़िया है और 21 लीटर जो इसके ड्रम की कैपेसिटी है, तो काफ़ी सारा कूड़ा कचरा जो है ये अपने अंदर ही स्टोर करके रखता है। वेट एंड ड्राई दोनों ही फंक्शन इसमें आते हैं। प्लस ब्लोअर भी है इसके अंदर, that means आप इसे ब्लो करने के लिए भी चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। और ये आता है हेपा फ़िल्टर के साथ, जिसका मतलब होता है high efficiency particulate air filter. तो हेपा फ़िल्टर जो है एक बढ़िया फ़िल्टर होता है जो एयर को एक तरह से प्योरीफाई करने का भी काम करता है। ये हैं सारी accessories जो आपको बॉक्स के अंदर से मिलती हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे accessories की कोई भी कमी नहीं है। मैं वन बाय वन आपको एक्सप्लेन करता हूँ सारी की सारी accessories को। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये है हमारा मेन Vacuum Cleaner की बॉडी, और ये Vacuum Cleaner आता है इस पाँच मीटर की इलेक्ट्रिक कॉर्ड के साथ, तो आप इसे काफ़ी दूर से भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर आता है ये डस्ट फ़िल्टर, तो आप इसे डस्ट फ़िल्टर के साथ या डस्ट फ़िल्टर के बिना भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर इसे लगाएंगे तो सारा का सारा कचरा जो है वो इसके अंदर रहेगा, बट अगर इसे नहीं लगाएंगे या फिर आपने अगर वेट फंक्शन इसका यूज़ करना है तब इसे आपने यूज़ नहीं करना है। और साथ ही साथ ये आती है इसकी होज़ पाइप। होज़ पाइप जो है एक मीटर लेंथ, तकरीबन एक मीटर लेंथ की है। तो अब बाकी accessories की बात करें तो यहाँ पर हमको मिलते हैं ये दो एक्सटेंशन रॉड्स इसके साथ, तो ये एक दूसरे में कनेक्ट हो जाते हैं और इस होज़ पाइप के आगे आप इसे रख सकते हैं। तो यहाँ पे हुक भी आता है, हुक के साथ आप इसे Vacuum Cleaner के साथ अटैच कर सकते हैं। उसके बाद ये दोस्तों आगे से इसका एक ब्रश या नोज़ल कहेंगे ये आती है। तो ये आती है दो बेसिकली रिप्लेसेबल हेड्स के साथ। तो ये पहला जो हेड है ये ब्रश वाला हेड है, ठीक है।
तो इसमें ये ब्रश लगा हुआ है, दैट मीन्स आप इसे यहाँ पे कोई स्वीपिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। कोई ड्राई कचरा पड़ा हुआ है फ्लोर के ऊपर, उससे आप वो काम इससे आप कर सकते हैं। तो अगर आप को वेट क्लीनिंग करनी है, अगर फ्लोर के ऊपर कोई पानी वगैरह पड़ा हुआ है, कोई पानी जैसी कोई वेट चीज़ पड़ी हुई है, तो उस केस में आपको इस इसके हेड को चेंज करना है। यहाँ से इसका हेड जो है ये ओपन हो जाता है और ये खुल जाता है इसकी अटैचमेंट, और यहाँ पे ये वेट अटैचमेंट है, ये इसके अंदर आपने प्लग कर देनी है, ठीक है। उसके बाद ये यहाँ से बंद हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये सेम हेड जो है वेट फंक्शन के लिए यूज़ होगा। और दोस्तों ये अगेन एक और हेड या नोज़ल के लिए इसको दोस्तों ये कारपेट और अपहोल्स्ट्री क्लीनिंग के लिए है। तो इसमें यहाँ पे एक व्हील भी आता है कारपेट पे मूव करने के लिए इसको, और यहाँ पे ये जो बटन है इसे जब आप प्रेस करते हैं तो इसका ये ब्रश जो है ये जो है ये सामने आ जाता है, ये बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो अगर कारपेट पे आपने डस्टिंग करनी है तो इस ब्रश को बाहर निकालिए, अगर डस्टिंग नहीं करनी है तो इसे अंदर ही रखिए, ठीक है। तो ये भी एक एक्स्ट्रा हेड जो है सप्लाई किया गया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पे अगेन ये एक नोज़ल है जो क्लीनिंग के काम के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, सोफ़ा वगैरह क्लीनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, कर्टन वगैरह हैं वो भी इससे क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये रोटेटेबल है, आप इसके हेड को रोटेट कर सकते हैं और इसको स्ट्रेट भी कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक और नोज़ल है, ये भी क्लीनिंग के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। कोनों वगैरह में जहाँ पे कोई कचरा वगैरह है, सोफ़े के जो बिल्कुल जॉइंट्स जहाँ पे बिल्कुल कम सी स्पेस होती है वहाँ पे आप इस नोज़ल का इस्तेमाल करके वहाँ पर भी पहुँच सकते हो। और दोस्तों लास्ट में ये चार व्हील्स हैं, दो छोटे व्हील्स फ्रंट के लिए हैं और ये दो बड़े व्हील्स बैक के लिए हैं। ये है इसकी पाइप, यहाँ पे ये बटन है, इसे अगर आप पीछे करेंगे तो प्रेशर जो है सक्शन का वो कम हो जाता है, अगर इसे आगे करेंगे तो प्रेशर सक्शन का ज़्यादा हो जाता है। तो ये आगे लगेंगे तो इन्हें आप पकड़िए और इसके अंदर पुश कीजिए, सीधा ये अंदर चले जाएंगे। तो देखिए बिल्कुल ही इजी था इसके व्हील्स अटैच करना। तो अब ये फुल्ली पोर्टेबल हो चुका है। तो यहाँ पे <coughs> अगर इसकी होज़ पाइप को आप यहाँ पे लगाते हैं तो यहाँ पर ये एक्ट करेगा एज Vacuum Cleaner, तो यहाँ से चीज़ें जो हैं वो सक हो जाएंगी अंदर की तरफ। बट अगर आप इसका ब्लोअर फंक्शन यूज़ करना चाहते हैं तब आपने इस पाइप को निकालना है और ये ब्लोअर वाली साइड है, यहाँ पे आपने पाइप को इंसर्ट करना है, ठीक है। तो अब ये ब्लो करेगा, एयर को ब्लो करेगा। तो ये है इसका इनलेट और यहाँ पर सिंपली ये जो इसका ये जो बैग है, डस्ट बैग, इसको आपने स्लाइड इन करना है और यहाँ पे ये फिट हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह से इसका डस्ट बैग यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। तो चलिए अब दोस्तों, अब Vacuum Cleaner जो है हमारा इंस्टॉल हो चुका है फुल्ली। अब मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ इस Vacuum Cleaner को, इसका नॉइस वगैरह हम सुनते हैं, इसकी आवाज़ सुनते हैं और साथ ही साथ थोड़ी सी हम टेस्टिंग भी करते हैं। तो यहाँ पर हम Vacuum Cleaner की एफिशिएंसी को टेस्ट करने के लिए एक छोटा टेस्ट परफॉर्म करने वाला हूँ मैं। तो मैंने डिफरेंट साइज़ और डिफरेंट वेट के डस्ट या जो कूड़ा कचरा होता है वो मैंने रखा हुआ है, यहाँ पर आप अपने सामने देख रहे हैं। तो यहाँ पर ये गीली रेत है जो कि सबसे हल्की होती है। Vacuum Cleaner को इस चीज़ को सक करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे कुछ प्लास्टिक के टुकड़े हैं, ये भी इनका वेट जो होता है काफ़ी कम होता है, तो ये भी आराम से ही मेरे हिसाब से सक हो जाने चाहिए। यहाँ पर हैं वायर के टुकड़े, तो ये मेटल है बेसिकली, तो छोटा टुकड़ा भी है, बड़ा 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 बड़ा, और एंड वाला जो टुकड़ा है वो सबसे बड़ा है, तो वेट भी बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ पर आ, मेरे हिसाब से ये भी Vacuum Cleaner के अंदर आराम से सक हो जाना चाहिए जिस हिसाब का इसका प्रेशर है। बट असली टेस्ट जो है Vacuum Cleaner का इस जगह पर होगा जहाँ पर पत्थर रखे हुए हैं, मैंने छोटे-छोटे कंकर रखे हुए हैं, ये छोटे हैं, ये बड़े हैं, बड़े बड़े। तो एंड वाला जो टुकड़ा है ये सबसे बड़ा है, तो Vacuum Cleaner की पाइप के अंदर होपफुली इसको आ जाना चाहिए। तो चलिए जल्दी से Vacuum Cleaner को ऑन करते हैं और इस टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। तो आपने देखा यहाँ कि मैंने कूड़ा कचरा जो है डिफरेंट साइज़ का और डिफरेंट वेट का यहाँ पे रखा था, तो वो सारा का सारा जो है Vacuum Cleaner ने बहुत ही आराम से और विदाउट एनी प्रॉब्लम जो है वो सक कर लिया। तो Vacuum Cleaner है उसके बारे में डेमोन्स्ट्रेशन मैंने दे दी, बहुत ही पावरफुल Vacuum Cleaner है।
नेक्स्ट मैं एक और एपिसोड शूट करने की कोशिश करूँगा जिसमें मैं इस Vacuum Cleaner से थोड़ी बड़े से एरिया को कवर करूँगा और उसमें जो भी कूड़ा कचरा होगा वो पूरा का पूरा आपको साफ़ होते हुए दिखाऊँगा। तो stay tuned for next episode. तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो ऐसे ही और भी वीडियो आप देखना चाहते हैं प्रेशर वॉशिंग के ऊपर और कार क्लीनिंग के ऊपर, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उन वीडियो का मज़ा ले सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। Thank you for coming to DIY J&K. Bye bye.